हेलो दोस्तों, Gaytri ki rasoi में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, आज मैंने बनाई है बहुत ही टेस्टी, बहुत ही प्यारी प्यारी कचौरियाँ। तो मैंने ये कचौरियाँ बहुत ही अलग तरीके से बनाई दोस्तों। मैंने
ये कचौरियाँ आलू से बनाई दोस्तों। तो मैंने आलू को नहीं फ्राई किया है, मैंने सिर्फ मसाले को ही फ्राई किया है। तो चलिए दोस्तों, हमने कैसे बनाई, तो मैंने यहाँ पे आलू ले लिया है। मैंने आलू, ये मैंने एक किलो से थोड़े से कम होंगे आलू। आलू को धो के पानी डाल लिया। अब गैस पे हम कुकर को चढ़ा के, गैस को जला के हम कुकर आलू को हम उबाल लेंगे। तो दोस्तों, मैंने कुकर रख दिया है गैस पे। अब मैंने इधर आटा ले लिया है। आटे में हम डेढ़ बड़े चम्मच oil डाल देंगे। oil डाल के हम इसमें थोड़ा सा हम नमक भी डाल देंगे और नमक डाल के हम थोड़ी सी अजवाइन डालेंगे, आधा चम्मच से थोड़ा सा कम। इसको हम ऐसे क्रश करके डालेंगे दोस्तों। और दोस्तों, मैंने थोड़ा सा जीरा डाला है, आधे चम्मच से कम, तो वो नहीं ऐड हो पाया है, तो आप जो है ज़रूर डालें, बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है दोस्तों जीरे से भी। तो हम क्या सारी चीज़ों को हम मिला लेंगे, मिला के हम आटे को लगा लेंगे दोस्तों। अब आटा मेरा लग गया, इसको हम ढक के आटे को हम रख देंगे। फिर हम अपने आलू देख लेते हैं। तो दोस्तों, हमारे आलू उबल चुके थे, मैंने आलू को छील लिया है और हम आलू को गरम-गरम ही इसको आलू मैशर से इसे मैश कर लेंगे। तो दोस्तों, जब हमारे मसाले आलू में मिलें तो हमारे आलू भी बिल्कुल ठंडे होने चाहिए, बिल्कुल भी हमारे आलू गर्म नहीं होने चाहिए। तो हम इधर इनको ठंडा होने के लिए रख देते हैं। इधर हमने गैस पे कढ़ाई चढ़ा दी है। कढ़ाई में मैंने दो चम्मच के करीब oil डाला है, दो से तीन चम्मच होगा। इसमें मैंने, मैंने जीरा डाल दिया है आधे चम्मच के करीब। अब इसमें हम hari mirch को भी डाल देंगे और hari mirch को थोड़ा सा हम फ्राई करेंगे हल्का सा, और हम थोड़ी सी चौथाई चम्मच के करीब हम हींग डाल देंगे। हींग को भी थोड़ा सा एक ही दो बार चलाएंगे। अब हम pyaj को भी डाल देंगे। तो मैंने एक Bade size ka pyaj लिया, उसको मैंने फाइन चॉप कर लिया है। तो हम सारे मसालों को बहुत ही मतलब कम फ्राई करेंगे, बहुत ही मतलब थोड़े थोड़े से फ्राई करेंगे। तो दोस्तों, आज को बिल्कुल मैंने मीडियम कर रखा है। इसी के साथ मैंने pyaj के साथ ही मैंने धनिया को भी डाल दिया, हरा धनिया पत्ती खूब सारा, और हरा धनिया भी हमारा थोड़ा सा मिक्स हो गया। तो दोस्तों, मैं इसमें भुना हुआ दरदरा धनिया पाउडर डालेंगे। तो ये मैंने दो चम्मच डाल लिया है। इसको भी थोड़ा सा चलाएंगे। अब हम थोड़े से मसाले और डालेंगे। इधर मैंने थोड़ी सी मतलब चौथाई चम्मच के करीब Lal mirch डालेंगे और थोड़ी सी हींग डालेंगे। और ये आधे चम्मच से कम मैंने oregano डाल लिया। Chilli flex भी आधे चम्मच से कम डालेंगे। और ये भुना हुआ मेरा जीरा पाउडर है, इसी में मैंने काली मिर्च और भुना हुआ जीरा मतलब जीरा होता है, तो इस दोनों चीज़ों को मैं भून के पीस के रख लेती हूँ। मैंने वो डाला है आधे चम्मच से कम। अब इन सारी चीज़ों को मिला देंगे। अब मैंने नमक को भी डाल लेना है, तो स्वाद अनुसार नमक डालना है दोस्तों। अब इन सारी चीज़ों को हम क्या करें, मतलब हमें क्या करना है, जब तक हमारे मसाले बिल्कुल ड्राई नहीं होता हो जाते हैं, हमारे मसालों में से नमक जो है थोड़ा सा पानी छोड़ता है, तो पानी को बिल्कुल सुखा देना है। और सुखाने के बाद हमारे उधर आलू भी ठंडे जब तक हो जाएंगे, इधर हम मसाले को बिल्कुल पूरा ठंडा कर लेंगे। अब गैस को मैंने बंद कर दिया है।
बिल्कुल हमारे मसाले बिल्कुल सूखे हो चुके, जितना इसमें पानी था, मॉइस्चर था, सारा ड्राई हो चुका मतलब सूख चुका है। तो दोस्तों हमारे मसाले सूख चुक मतलब ठंडे हो गए, आलू भी ठंडे हो गए, मसालों के साथ आलू को मिला देंगे। तो हम कढ़ाई को नीचे उतार लेंगे और अच्छे से पकड़ के हम इसको मिला लेंगे। तो दोस्तों सारी हमारे मसाले और आलू सूख बिल्कुल ठंडे होने चाहिए, गर्म नहीं होना चाहिए, नहीं तो हमारा मिक्सचर जो है गीला हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों हमने सारी चीज़ों को मिक्स कर लिया है। तो अभी हमारा देखिए आलू कितना बिल्कुल सूखा सूखा है, बिल्कुल गीला। इसी तरह क्या करें मतलब ऐसी करेंगे, ऐसी करते हैं हम बनाते जब भी कचौरियाँ तो हम आलू को और मसाले को ठंडा करके ही मिलाते हैं। और मैं नींबू की साइज़ की बॉल बना लूँगी दोस्तों। तो देखिए मैंने नींबू की साइज़ की खूब सारी बॉल बना ली। इधर हम आटे को भी ले लेते हैं। तो हमारा आटा बहुत अच्छे से सेट हो चुका है, आधा घंटा से ज़्यादा हो चुका हमारा आटा गूंदे हुए। तो इसको नींबू से बड़ी की साइज़ की हम बॉल बना लेंगे। तो इसी तरह हम सारी बॉल को बना लेंगे। नींबू से थोड़ी सी बड़ी साइज़ की सारी बॉल्स मैंने बना ली। इधर मैंने गैस पे कढ़ाई चढ़ा दी, कढ़ाई में मैंने ऑयल डाल दिया। अब हम एक टिक्की में सूखा सा आटा लगा देंगे, थोड़ा सा सूखा आटा थोड़ा थोड़ा लगाएँ दोस्तों, हल्का सा बेलन लगा के इसमें हम आलू रखेंगे, आलू के बॉल्स को, और इस तरह कर मतलब दबाते हुए इसको हम पैक कर देंगे, बंद कर देंगे और जितना एक्स्ट्रा आटा होगा हम निकाल देंगे। तो दोस्तों इसी तरह से हम सारी टिक्कियों को हम तैयार कर लेते हैं। तो देखिए दोस्तों हमने प्लेट में सारी टिक्कियाँ तैयार कर ली है। अब क्या करेंगे, इस पर एक कपड़ा रख देंगे। कपड़े से हमारी टिक्कियाँ बिल्कुल सूखती नहीं हैं और मुलायम बनी रहती हैं, ऊपर की जो परत होती है सूखती नहीं है। अब हम हाथों की सहायता से हम जो है टिक्कियों को बढ़ाएंगे तो इसमें थोड़ा सा तेल लगा लेना है और इसी तरह हाथों की सहायता से इसको हम टिक्कियों को बढ़ाते जाएंगे और इसमें हम थोड़ा सा बेलन लगाएंगे, ज़्यादा हमें बेलन नहीं लगाना है दोस्तों। तो देखिए दोस्तों हमारी कचौरियाँ कितनी बढ़िया बेल के तैयार हो गई हैं, बिल्कुल भी नहीं फूटी हैं। तो हम इसी तरह से दोस्तों सारी कचौरियों को हम बेल के रख लेंगे। इधर हमारी टिक्की बिल्कुल सेट हो गई। मतलब हम क्या कर मतलब क्या करना है, जब भी हम मतलब कचौरियाँ बनाएं तो हमें क्या करना है, कचौरियों को पहले से ही भर के रख लेना है, मतलब टिक्कियों को अच्छे से भर के पहले से ही रख लेंगे तो इससे आटा और आलू जो है सेट हो जाता है। तो हम चलिए हम इस कचौरियों को सेक लेते हैं। हमारा तेल गरम हो चुका है, हम कचौरियाँ डाल दिए हैं। तो देखिए दोस्तों बढ़िया फूली फूली से हमारी कचौरियाँ बनके तैयार हो रही हैं। ये देखिए दोस्तों बहुत ही प्यारी हमारी कचौरियाँ बनके तैयार हुई हैं। तो आगे से हम सिर्फ दो कचौरियाँ डाल डाल के फ्राई करेंगे। तीन में थोड़ी सी कढ़ाई हमारी छोटी पड़ रही है। ये देखिए दोस्तों कितनी बढ़िया गोल्डन कलर की हमारी कचौरियाँ बनके तैयार हुई हैं। तब हम दो ही दो फ्राई करेंगे, दो दो फ्राई करेंगे। ज़्यादा होती हैं तो फूल नहीं पाती हैं और थोड़ी थोड़ी फ्राई करेंगे तो इनसे हमारी कचौरियाँ बहुत ही बढ़िया फूली फूली सी बनती हैं। तो ये देखिए दोस्तों हमारी कचौरियाँ पलटते ही फूलने लगी हैं और बहुत ही बढ़िया फूल फूल मतलब फूली फूली सी कचौरियाँ हमारी बनी। देखिए कितनी प्यारी हमारी कचौरियाँ बनी, बिल्कुल गोल्डन गोल्डन सा कलर आ गया इनमें। तो दोस्तों इसी तरह हम फ्राई सारी कचौरियों को हम फ्राई कर लेंगे।
तो दोस्तों, हमने सारी कचौरियों को फ्राई कर लिया है। अब हम चलिए हम प्लेट को लगा लेते हैं। तो हाँ हमने प्लेट लगा ली। कचौरियों के साथ मैंने मूंगफली की चटनी और हरी धनिया की चटनी बनाई है। तो दोस्तों, देखिए हमारी कितनी बढ़िया कचौरियाँ, कितनी सॉफ्ट कचौरियाँ बनी है दोस्तों। इसी तरह से आप भी ट्राई करें। दोस्तों, अगर मेरा वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। बाय।